नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि विंडोज़ 10 टू विंडोज़ 11 में आप बिल्कुल अब आप Beta चैनल के ऊपर रिलीज कर दी गई है और रिकमेंड कर रही है कि अब आप Windows 10 to Windows 11 upgrade कर सकते हैं। लेकिन ये जनरली रूप से अभी विंडोज़ अपडेट में अवेलेबल नहीं होगी जब तक कि आप विंडोज़ इनसाइडर प्रोग्राम में कनेक्ट ना हो जाए। विंडोज इनसाइडर प्रोग्राम के साथ आपको अपने कंप्यूटर को कनेक्ट करने होंगे। यानी अभी भी जो माइक्रोसॉफ्ट की Windows 11 है वो अभी Beta version पे अवेलेबल हो गई है। ये Beta version ठीक फाइनल वर्जन से पहले रिलीज होने वाली वर्जन होती है। इससे पहले जो जून मंथ में आई थी वो डेव चैनल के ऊपर Windows 11 अवेलेबल हुई थी। और यहाँ पर आप जब माइक्रोसॉफ्ट के अकाउंट के साथ लॉगिन कर जाएंगे, अगर आपके पास नहीं है तो एक नया क्रिएट कर ले, लेकिन यहाँ पर यूजर नेम पासवर्ड वगैरह कर इंटर करते हुए जब आप साइन इन करेंगे तो एक बार अगर आप विंडोज इनसाइडर प्रोग्राम के साथ अपने कंप्यूटर को कनेक्ट कर लेते हैं, जो कि बिल्कुल फ्री है, किसी भी तरह की आपको पेमेंट वगैरह देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस आपके पास माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट होनी चाहिए। माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट एक बार आपको अपने कंप्यूटर के ऊपर लिंक करने हैं। डेव चैनल के ऊपर पहले अवेलेबल थी, लेकिन अब जो Windows 11 है वो Beta चैनल के ऊपर अवेलेबल हो गई है और Beta चैनल जो है वो ठीक फाइनल वर्जन से रिलीज होने वाली वर्जन होती है। यानी Beta चैनल के बाद अब ये फाइनली सभी यूजर के लिए, जो लोग भी विंडोज़ 10 चला रहे हैं और 2017 के बाद जो भी लोग कंप्यूटर खरीदे होंगे उसमें ईजिली अवेलेबल हो जाएगी विंडोज अपडेट के द्वारा, बिना विंडोज इनसाइडर प्रोग्राम को ज्वाइन किए हुए। एक बार कंप्यूटर को रीस्टार्ट करने के बाद जब आप वापस से कंप्यूटर अप करेंगे तो यहाँ पर फिर से आपको सेटिंग में जाने हैं, अपडेट एंड सिक्योरिटी के अंदर जाने हैं। अपडेट एंड सिक्योरिटी के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पर विंडोज अपडेट अभी भी नहीं करने हैं, क्योंकि सबसे पहले आपको मेक श्योर करने हैं कि आप विंडोज इनसाइडर प्रोग्राम के साथ कनेक्ट हुए हैं या नहीं हुए हैं। रिलीज प्रीव्यू चैनल पर अगर होगी, ये जो मैसेज आ रही है PC does not meet the minimum hardware requirement, इसको आप फिलहाल इग्नोर करें। लेकिन GPT partition, UEFI, secure boot, ये सभी मिनिमम रिक्वायरमेंट जो है वो हमारे सिस्टम में फुलफिल की गई है। तो यहाँ ये जो भी टीपीएम वगैरह है, तो यहाँ पर रिलीज प्रीव्यू चैनल पे आपको नहीं रहना है, आपको यहाँ पर Beta चैनल को सिलेक्ट करते हुए बैक होने हैं, क्योंकि अगर आप रिलीज प्रीव्यू चैनल पर रहेंगे तो केवल और केवल आपको विंडोज 10 की ही विंडोज अपडेट मिलेगी। तो यहाँ पर आपको जो है ध्यान देने हैं, Beta चैनल से आपको एक बार कनेक्ट कर लेने हैं और Beta चैनल पर कनेक्ट करने के बाद आपको विंडोज अपडेट में जाने हैं, चेक फॉर अपडेट पर क्लिक करने हैं। एक बार जब आप Beta चैनल से कनेक्ट हो जाते हैं तो आपको जब विंडोज अपडेट अवेलेबल होगी Windows 11 के लिए तो आप Windows 10 to Windows 11 update कर सकते हैं। जैसा कि आप देखिए यहाँ पर रिफ्लेक्ट कर गई है Windows 11 insider preview ten zero two two triple zero one double zero. ये जो बिल्ड है ये सेम बिल्ड आपको Windows 11 के लिए डेव चैनल के ऊपर भी अवेलेबल है, लेकिन यही सेम बिल्ड जो है रिलीज की है माइक्रोसॉफ्ट Beta चैनल के ऊपर, क्योंकि जो Beta चैनल के ऊपर अगर ये रिलीज की है माइक्रोसॉफ्ट और वो रिकमेंड भी कर रही है इट मीन्स कि इसमें बहुत सारे जो बग और जो अनस्टेबिलिटी होती है जो कि डेव चैनल के ऊपर मिला करती है, वो Beta version में बहुत हद तक दूर हो जाते हैं, बहुत हद तक कम हो जाती है। लेकिन फाइनली रूप से 100% जब इसकी बग और अनस्टेबिलिटी पूरी तरह से फाइनली रूप से फिक्स कर दी जाती है, तब जाके ये फाइनल वर्जन के रूप में हर यूजर के लिए प्राप्त होती है विंडोज़ अपडेट के अंदर। तो यहाँ पर डाउनलोड की प्रोसेस होगी फाइव टू सिक्स जी बी आपको जो है यहाँ पर इंटरनेट डेटा पैक ख़त्म होने की संभावना है, जी, जिसमें आपको थर्टी टू फोर्टी फाइव मिनट लग जाते हैं इंटरनेट से डाउनलोड वगैरह करने में। डिपेंड करती है कि आपकी इंटरनेट की स्पीड कैसी है। डाउनलोड होने के बाद आपको यहाँ पर इंस्टॉलिंग की जो प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो जाती है। हंड्रेड परसेंट तक इंस्टॉलेशन की प्रक्रिया चलती है। ये भी डिपेंड करती है कि आपकी जो है सिस्टम परफॉर्मेंस वगैरह कैसी है। अगर एस एस डी वगैरह है तो टेन टू फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट में जो है इंस्टॉलेशन की प्रक्रिया खत्म हो जाएगी, लेकिन नॉर्मल एच डी डी है थर्टी टू फोर्टी फाइव मिनट लग सकते हैं। जब इंस्टॉलेशन की प्रक्रिया हंड्रेड परसेंट खत्म हो जाएगी तब आपको एक बार सिस्टम को रीस्टार्ट लेने हैं। रीस्टार्ट लेने के बाद जो भी अपग्रेड की प्रोसेस होती है वो होगी थर्टी टू फोर्टी फाइव मिनट तक। जब ये रीस्टार्ट होके अप आएगी तो आप यहाँ पर देख सकते हैं विनवर कमांड जब मैं चला रहा हूँ तो यहाँ पर देखिए वर्जन ट्वेंटी वन एच टू है, लेकिन विंडोज़ 11 प्रो लिखी हुई है। पहले ये विंडोज़ 11 प्रो डेव लिखी हुई होती थी, लेकिन अब सिंपल विंडोज़ 11 प्रो लिखी हुई है। बिल्ड आप देख सकते थे twenty two triple zero point one double zero. तो ये सेम प्रीव्यू वर्जन जो है रिलीज कर दी गई है डेव चैनल के ऊपर भी और Beta चैनल के ऊपर भी। लेकिन Beta चैनल के द्वारा जो है आप इसे अपग्रेड करें, कोई भी अपडेट होगी इंस्टॉल नाउ पर क्लिक करें। लेकिन यहाँ पर विंडोज इंसाइडर प्रोग्राम आप देख सकते हैं, आपकी मैसेज आ रही है येलो लाइन में कि आप जो है पीसी जो है आप आपकी मिनिमम हार्डवेयर रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं कर रही है। लेकिन यहाँ पर Beta चैनल जरूर यहाँ पर आप देख ले रिकमेंडेड है। तो इस तरह की टेक्निकल कोर वीडियो वगैरह देखने के लिए आप हमारे computics lab YouTube technical channel को जरूर सब्सक्राइब कर ले। जब भी फाइनल वर्जन रिलीज होगी तो आपको हमारे इस चैनल पे वो वीडियो पूरी तरह से प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching this video.